क्रिस्त में मेरे प्रिय माता पिताओं, भाई बहनों और बच्चों, क्रिस्त जयंती का पावन पर्व, प्रभु यीशु मसीह के जन्मोत्सव का इस सुंदर सुखद दिन में हम एक दूसरे को खुशियाँ बांटते हुए, मुबारक अदा करते हुए और प्रार्थनाएँ और शुभकामनाएँ देते हुए हम Christmas मनाने जा रहे हैं। इस पावन घड़ी में जब हम एक दूसरे के साथ Christmas की खुशियाँ बांटते हैं, हमारे घर के आंगनों में रंग बिरंगे तारों से, सुंदर चरनियों से हम सज्जित करते हैं, तब हम उस ईश्वर को ना भूलें जिन्होंने मानव के खातिर, दुर्बल और निरे मनुष्य के खातिर दरिद्र नारायण बनकर अपनी ईश्वरीय महिमा को त्याग कर एक दुर्बल बच्चा बनकर चरणी के गौशाले में जन्मा था। प्रिय भाई बहनों, Christmas हमें पिता परमेश्वर के प्यार के बारे में फिर से अवगत करा रहा है। Christmas हमें ईश्वर और मनुष्य के प्यार के उस संबंध के बारे में फिर से हमें याद दिला रहा है। इसलिए संत योहन ने अपने, अपने वचन में कहते हैं कि ईश्वर इस संसार को इतना प्यार किया कि उसने अपने इकलौते पुत्र को दे दिया। प्यार एक स्थायी सच्चाई है। आप ईश्वर पर विश्वास करें या ना करें, फिर भी आप एक सच्चाई पर विश्वास करते हैं। वो सच्चाई है, वो स्थायी सच्चाई है प्यार। इसलिए संत योहन अपने पत्र में कहते हैं कि जो कोई एक दूसरे को प्यार करते हैं वह ईश्वर को ही प्यार करते हैं, क्योंकि ईश्वर प्यार है। संत योहन का पहला पत्र अध्याय चार के नौवां वाक्य में हम ये देखते हैं। यदि प्यार एक सच्चाई है तो Christmas हमें ईश्वर और मनुष्य के बीच के प्रेम और अनुराग का संबंध का याद दिलाती है। Christmas से जुड़े सबसे पहला विचार ये होगा, हमारे मनन चिंतन का सबसे पहला विषय ये होगा कि God falling in love with humanity. ईश्वर मनुष्य के साथ अनुराग में, प्रेम में बंधित हो जाते हैं। क्या हमारे वचन और कर्म में संबंध है, रिश्ता है? क्योंकि ईश्वर का प्रेम उनके हृदय में केवल सीमित नहीं रहा, उनके शब्दों में केवल समझोए नहीं रखा, लेकिन उनका प्यार प्रकट हुआ, स्पष्ट रूप से हमारे सामने आया। उसी को हम बेथलेहम की गौशाले में पाते हैं, बालक यीशु मसीह। जब प्यार हृदय में और हमारे वचन में ही समझोए रखते हैं, तब उस प्यार का प्रकटन नहीं होती है। इसलिए हम संत योहन के सुसमाचार में देखते हैं, शब्द देह धारण करके मनुष्य रूप बनकर हमारे नयनों के सामने है, हमारे नयनों के सामने आए हैं। यही है Christmas. इसलिए प्रिय भाई बहनों, हमारे वचन और कर्म में, हमारे कहनी और करनी में एक संबंध होना चाहिए। और इस जन्मोत्सव को मनाते अवसर पर हमें याद दिलाने वाली दूसरा विचार है कि ईश्वर ने स्वयं इस दुनिया की असुविधाओं को और इस दुनिया की कमियों और कमजोरियों में स्वयं को सिमटना और स्वयं को समावेशित करना चाहा, उसी में वो सीमित रहना चाहा। क्योंकि हम गौशाले में देखते हैं, उसके गौशाले की ठंडक और असुविधाएं और दरिद्रता में प्रभु यीशु मसीह मानव बनकर जन्म लेते हैं। इसलिए इस Christmas के अवसर पर हमें अपने आप को यह बताना चाहिए कि जो कुछ हमारे पास है, जो कुछ हमने अपना लिया है, जो कुछ हम प्रभु से प्राप्त किया है, उसी से हमें संतुष्टि पाना है, उसी से हमें अपने जीवन का व्यापन करना है। हमें अपने आप को यह समझाना पड़ेगा कि हमें जो सरल और साधारण जीवन शैली, जो बेथलेहम का जीवन शैली है, उसी से हमें अपने जीवन को संतुष्ट बनाना है, तृप्त बनाना है। Christmas से संबंधित तीसरा विचार इस बात पर होगी कि क्यों ईश्वर स्वयं एक दुर्बल नारी के नारी से जन्म लिया, क्यों वो एक दुर्बल नारी के शरीर से उत्पन्न हुए।
क्योंकि ईश्वर हमें ये बताना चाहते हैं कि मनुष्य का शरीर ईश्वर का मंदिर है। ईश्वर ने आदि में जिस मनुष्य को अपने सादृश्य में, अपने छाया में बनाया था और उस शरीर को जिसको ईश्वर ने पवित्र रखा था, इस शरीर में दोबारा जन्म लेते हुए ईश्वर हमें समझाना चाहते हैं कि हमारा शरीर ईश्वर का निवास स्थान है, हमारा शरीर ईश्वर का मंदिर है। इसलिए हमें अपने जीवन द्वारा, अपने इस जिंदगी में ईश्वर का संवाहक बनना है, ईश्वर को संवहन करना है। जहाँ कहीं भी हम जाएंगे, जिनसे हम मिलेंगे, जो लोग हमारे संपर्क में आते हैं, ये सभी लोग ईश्वर को हमारे जरिए, हमारे जीवन के जरिए महसूस करना है, अपनाना है। Christmas से जुड़े एक कहानी इस प्रकार है। एक महागिरजा में Christmas के बड़े समारोह, रात की पवित्र मिस्सा बलिदान और एक दूसरे के साथ Christmas के त्योहार मनाने के बाद सब लोग अपने अपने घरों में वापस चले गए। गिरजा सूना हो गया। उसी वक्त वहां के आदरणीय पल्ली पुरोहित सुबह की मिसा के लिए अपने आप को तैयार कर रहे थे। वो गिरजाघर के आंगन में टहल रहे थे तो उनके मन में एक विचार आया, क्यों ना मैं जाकर बालक यीशु मसीह का दर्शन कर लूं, क्योंकि रात के मिस्सा में वो अपने व्यस्त जीवन, व्यस्त कारोबार में वो थोड़ा समय निकाल नहीं पाया। इसलिए वो चरनी देखने के लिए, बालक यीशु मसीह का दर्शन करने के लिए वो चरनी की ओर बढ़े। जैसे वो चरनी के सामने खड़े हो गए तो उन्होंने देखा कि चरनी में बालक यीशु मसीह का मूर्ति नहीं था, वो गायब था। तो वो चिंतित होने लगे, इधर उधर ढूंढने लगे, चरनी के आसपास और, अ, गिरजाघर में घुसकर सब जगह में वो बालक यीशु मसीह की मूर्ति की तलाश किया, लेकिन कहीं पर बालक यीशु मसीह की मूर्ति नहीं मिली। वो चिंतित हो गए, वो प्रचारक के पास गए जो गहरे नींद में थे, उसको जगाया और उससे पूछने लगे। और अंत में दोनों मिलकर बालक यीशु मसीह की मूर्ति की खोज की। गिरजाघर के अंदर में, चरनी के आसपास, आंगन में, सब जगह में वे बालक यीशु मसीह को ढूंढते रहे।
फोर होने वाला था, दिन निकलने को था। सुबह की मिस्सा के लिए लोग एक दो तीन कर कर वे गिरजाघर में आ रहे थे। फादर जी चिंतित थे क्योंकि चरनी में बालक यीशु मसीह नहीं है। जैसे वो आंगन में चिंता में डूबे वो टहल रहे थे, तो अचानक उसने देखा कि एक छोटा सा बालक अपने साइकिल में सवार होकर फादर जी के सामने आया और उनके साइकिल के सामने सज्जित एक टोकरी में बालक यीशु मसीह का मूर्ति था। फादर अचंभे में पड़कर और उन्हें गुस्सा भी आ रहा था कि उसने उस बालक से पूछा, तुमने क्यों ऐसी हरकत की? किससे पूछकर तुम बालक यीशु मसीह के मूर्ति चरनी से उठाकर चले गए? तब उस बालक फादर जी से कहा, फादर जी माफ कीजिए, मैंने यीशु मसीह से वादा किया था, ये मेरा नया साइकिल है, मेरा पिताजी बहुत कष्ट उठाकर इस नए साइकिल को उपहार स्वरूप आज के दिन मुझे दिया है और मैंने बालक यीशु मसीह से ये प्रार्थना किया था कि जब मुझे एक नया साइकिल मिल जाएगा तो मैं तुम्हें इस साइकिल में बिठाकर मैं शहर के पूरा सैर कराऊंगा। इसलिए मैंने रात के समय यीशु मसीह को चरनी से उठाया था और मैंने इस बालक यीशु को शहर की सैर कराने के लिए मैं ले गया था। अब मैं इसे वापस ले आया हूँ। तो फादर जी मुस्कुराते हुए शांत होकर उस बालक के कंधे पर हाथ रखकर कहा, बेटा आज से इस बालक यीशु मसीह तुम्हारा जीवन साथी है। जहाँ कहीं भी तुम जाओगे वहाँ इस बालक यीशु मसीह तुम्हारे साथ चलेंगे। तुम हमेशा इनको साथ लेकर चलना, वह तुम्हारे हृदय में, तुम्हारे अंतरतम में हमेशा हमेशा के लिए निवास करता है। प्रिय भाई बहनों, जब हम Christmas मनाते हैं तब हमारे लिए सोचने की बात यह है कि हम किस प्रकार प्रभु यीशु मसीह का संवहन करने वाला, प्रभु यीशु मसीह का संदेशवाहक हम किस किस प्रकार बन सकते हैं। हमारे परिवार में, हमारे समाज में, हमारे कार्यक्षेत्र में, जहाँ कहीं भी हम जाते हैं वहीं सभी जगहों पर इस बालक यीशु मसीह का हम संवाहक बने। हमारे जीवन के जरिए लोग इस मसीह का दर्शन करें, लोग इस मसीह को अपनाएं और उनके पदचिन्हों पर चलने के लिए वो हमारे जीवन से सीखें।
प्रिय भाई बहनों, आइए हम Christmas मनाएं, बेथलेहम की साधारण सरल जीवन शैली को अपनाएं। धूर्तता और लोभ और भोग विलास की इस जीवन में हम साधारण जीवन शैली को अपनाते हुए अपने अहम को बार बार ये कहें कि जो कुछ तुम्हारे पास है, जो कुछ ईश्वर ने दिया है, वो काफ़ी है। जीवन व्यापन के लिए वो जो कुछ अनिवार्य है उसी को ही हम स्वीकार करें। और जिसे प्रभु ने अपने आप को त्याग कर, अपने आप को शून्य बनाकर शरणी के दरिद्रता में, ठंड में और शून्यता में आए, उसी प्रकार हम भी अपने जीवन को त्यागें, एक दूसरे के लिए अपने जीवन को समर्पित करें, एक जीवन के एक दूसरे के लिए अपने जीवन को शून्य बनाते हुए, अपने अहम को त्यागते हुए हम ईश्वरीय गरिमा को छू सकें। आप सबों को क्रिस्त जयंती की मुबारक और शुभकामनाएं और प्रार्थनाएं अदा करता हूँ। सबको जय यीशु, हैप्पी Christmas.